आज के वीडियो में बात करेंगे IPL 2022 के लीडर सेग्मेंट की ओरेंज कैप इस समय फिलाल ओरेंज कैप है राजस्थान रोयल्स के विकिट कीपर बल्लेबाज जॉस पटलर के पास बटलर ने तीन मैचों में 205 रन्स स्कोर किये हैं इसमें से एक शतक भी शामिल है अभी तक के टूर्नमेंट में बटलर का एवरेज 102.50 का है और उनका स्ट्राइक क्रेट है 143.35 का लेकिन औरिज कैप को हासिल करने की रेस में लकनो सुपर जाइंट्स के क्विंटन डिकॉक मुंबाई इंडियन्स के इशान किशन लकनो सुपर जाइंट्स के स्किपर के अल राहूल और लकनो के ही दीपक हुडा भी है टूर्नमेंट की पर्पिल कैप इस समय कॉलकाता नाइट राइडर्स के उमेश यादव के पास है यादव ने IPL 2022 में खेले अपने चार मुकाबलों में 9 विकेट्स हासिल किये हैं उनका इनिंग्स बेस्ट 23 रन देकर 4 विकेट्स है इस बार यादव का इकॉनमी भी 5.25 का है और वो किफायती बोलिंग कर रहे हैं परपिल कैप की रेस में उनके पीछे राजिस्तान के यजुवेंदर चहल, लखनव के आवेश खान, पंजाब के राहुल चाहर और दिल्ली कैपिटल्स के कुलदीव यादव हैं IPL Most Valuable Player की लिस्ट में KKR के उमेश यादव नमबर वन पर हैं उनके बाद राजिस्तान के जौस पटलर, KKR के आंद्रे रसल, लखनव के आवेश खान और पंजाब के लाइम लिविंग स्टोन है IPL Fair Play IPL Fair Play पर जो टीम लीड कर रही है उसका नाम है मुंबाई इंडियन इसके बाद कॉलकता नाइट राइडर्स, चिन्नाई सुपर किंग्स, टेली कैपिटल्स और पंजाब किंग्स का नाम आता है टूर्नमेंट के बेस्ट बोलिंग फिगर से RCB के हसरंगा के जिन्नोंने KKR के खिलाव 20 रंस कंसीट करकर 4 विकिट्स अपने नाम किये है टूर्नमेंट का हाईए स्कोर जॉस पटलर के नाम है जिन्नोंने मुंबाई इंडियन के खिलाव शानदार 100 रनों की इंडिविजुल पारी खेली तो ये रहे लीडर बोर्ड पर कुछ खिलाडियों के नाम अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अपने सुजाव हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखें